लोडन्स पे सिरोई के सहफार्टी को हतियार सप्लाई करने वाला दबू चलेया, गोलडी बरार ने सौपी थी यह सिम्मेदारी. जात्मे बना चला कि आरोपी बलदेव चौधी को हतियार पटियाला के रहने वाले जस्करन निस्तौपे थे जस्करन कबड़ी का अच्छा खिलारी रह चुका है उसे बलदेव चौधी तक हतियार पहुचाने के जिम्मेदारी विरेश में बैठे गैंगेस्टर गोल्डी बरार में स्वापी थी बलदेव चौधी के साथी बलदेव चौधी को हतियार सप्टाई करने वाले एक आरोपी को दुधियाना कमिस्ट्रेट पुलिस ने गरफतार किया है CIA-2 की टीम जार्च कर रही थी कि बलदेव चौधी के पास हतियार कहां से पहुचे इसके बाद आरोपी को काबू किया गया आरोपी के पहचान पटियाला के भातसों इलाके में रहने वाले जस्करन सिंग उर्फकरन के रूप में होई है पलिस ने आरोपी के खिलाफ मामना दर्स कर लिया है आरोपी को अदलत में पेश किया गया है जहां से उसे दो दिन के पलिस ने मांड पर भेज दिया गया है पलिस आरोपी से पूस्ताश करने में जुबी है CIA2 के परभारी इंस्पेक्टर बेंत जुनेटा ने बताया कि फुछ समय पहले पुलिस ने बलदेव चौद्री वर्फ बल्लू को गिरफ्तार किया था उसके कब्से से पुलिस ने हत्यार बरामत किये थे और उसके एक साथी अंकित शर्मा को भी गिरफ्तार किया था पुलिस पुलस्टाज के दौरान पता चला थे कि आरोपी गैंगेस्टर लॉइन से विश्रोई का नस्थी की और स्वापार्डी है इसके बार पुलिस जाट में जुल गई की आरोपी के पास हत्यार कहां के आए जाट में पता चला कि आरोपी बलदेव चौधी को हत्यार पट्याला के रहने वाले जस्करन ने सौपे थे जस्करन कवड़ी का अच्छा खिलारी रह चुका है उसे बलदेव चौधी तक हत्यार पुस्टानी के जिम्मेदारी विरेश में बैठे गैंगे स्टर गोल्डी बरार ने सौपी थे पुलिस के अनुसार आरोपी का कोई अप्राधिक रिकॉर्ड नहीं है खिलिसी और जाज करने में जुटी है कि आरोपी गोल्डी बरार के संपर्क में कैसे आया और हत्यार सप्लाई करने के लिए बलदेव चौधी और वा एक दूस्टानी के संपर्क में कैसे आया कर दो नहीं है